हेलो दोस्तों, मैं रामदेव आप सभी का स्वागत करता हूं Knowledge गुरु जी पर। जैसा कि आप सभी थंबनेल देख रहे हो H S S C new C E T news, यानी अगर आप सीईटी जो 2024 होना है उसका इंतज़ार कर रहे हैं तो भाई ये वीडियो आपके लिए रहने वाली है। फार्म से कब कब से शुरू हो रहे हैं, सीईटी पॉलिसी है उसमें भाई जो बदलाव होना था, चार गुना का मामला है, कुछ अन्य जो चीज़ें थी उसमें बहुत सारी जो समस्याएँ थी उनको दूर करना था। क्या सीईटी क्वालीफाई होगा या भी चार गुना से बढ़ाकर दस गुना, बारह गुना, पंद्रह गुना है, कहाँ तक पॉलिसी में सुधार किया जा सकता है। तो पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तो ये देख सकते हैं अभी हरियाणा में जो सीईटी है फिलहाल वन टाइम रजिस्ट्रेशन शुरू होने के संकेत नहीं, सीईटी में संशोधन नहीं हुआ, यानी जो सीईटी में संशोधन होना था, जो समय दिया गया था वो भाई आपका पूरा हो चुका है, लेकिन अभी तक जो बदलाव होना था सीईटी पॉलिसी के अंदर वो नहीं हुआ। तो अब मेन बात करते हैं जो सीईटी क्वालीफाई है उससे को लेकर भाई मांग बढ़ रही है और तीन साल की वैधता की बजाय लाइफ टाइम हो सीईटी। तो अब बात करते हैं भाई हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी और ग्रुप डी जो सीईटी होना है उसके संकेत अभी तक नहीं मिल रहे हैं और संकेत न मिलने का कारण है आपका अभी तक जो पॉलिसी है उसमें बदलाव नहीं हुआ है। और हरियाणा का जो मुख्य सचिव कार्यालय इस तरह से कोई मूवमेंट नहीं है कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन जल्द शुरू किया जाए। अभी तक तो सीईटी संशोधन भी नहीं हुआ है और लाखों जो युवा है वो सीईटी संशोधन का इंतज़ार कर रहे हैं। प्रदेश सरकार ने हर साल सीईटी लेने की घोषणा कर रखी है और सीईटी में प्रावधान किया हुआ है कि अगर किसी भी ग्रुप सी डी एक, एक बार सीईटी टेस्ट हो सकता है और तीन वर्षों में लाखों जो युवा है वो भी योग्य हो चुके हैं, लेकिन वो इंतज़ार कर रहे हैं। और सीईटी जो पॉलिसी है उसके अंदर चार गुना शॉर्ट लिस्ट करने का जो प्रावधान है उसमें क्या है, एक कैंडिडेट कई कई जगह वही काउंट हो रहा है और उससे बचने के लिए जो पॉलिसी बनाई जानी है वो भाई बहुत अच्छे तरीके से पॉलिसी बनाई जानी है, क्योंकि इस बार ये जो कोर्ट का चक्कर पड़ा था वो नहीं पड़ने वाला और बहुत जल्द आपको क्या है मामला देखने को मिलने वाला है। तो दैनिक सवेरा के जरिए जो युवा है वो लगातार मांग कर रहे हैं कि जो सीईटी है उसको स्टेट की तर्ज पर लाइफ टाइम में किया जाए। और अभी तक भाई जो एचएसएससी है, अभी तक एचएसएससी ने जो पेंडिंग ग्रुप है भाई काफ़ी सारे फिटर फाटर के आईटीआई के, तो उनको जो पेपर लेने हैं वो अभी बाकी रहते हैं, तो भाई बहुत जल्द उनके पेपर लेने की संभावना यहाँ पर है। और सीटी लागू करने में क्या दिक्कत आ रही है भाई, चार गुना शॉर्ट लिस्ट है सबसे पहला तो भाई आपका वही जो मामला है। और एक है B C A B C B creamy layer सीमा बढ़ाई गई है, जो उम्मीदवार पहले भी बी सी श्रेणी के थे और आए नई सीमा वाले उम्मीदवार भी शामिल होंगे जो पहले अयोग्य थे। और अनुसूचित जाति भैया भी जो अस्सी है उसको भी दो भागों में बांट दिया गया है। और शॉर्ट लिस्ट का सबसे मेन मुद्दा है भाई, क्या चार गुना, दस गुना या बारह गुना, कितने जो कैंडिडेट है उनको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, इस पर भी अभी जो संशय बना हुआ है। और कैटेगरी के चार गुना या भाई पोस्ट के चार गुना, वो भी मामला यहाँ पर अटका हुआ है। और आरक्षण शॉर्ट लिस्ट है उसमें भी समस्याएं हैं। सीटी क्वालिफाई होना चाहिए, अन्यथा उम्मीदवार रिपीट होते रहेंगे। यानी अगर सीटी क्वालिफाई नहीं होता है तो भाई दस गुना बारह गुना कितने ही गुना बुला लिया जाए, लेकिन जो ज़्यादा नंबर वाले कैंडिडेट है वो हर जगह रिपीट है आपके होंगे। तो ये भाई सीटी को लेकर एक न्यूज़ थी जो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। यानी फ़िलहाल अभी तक जो चेंज होना था वो आपका पॉलिसी के अंदर नहीं हुआ है, तो कहीं से फ़िलहाल संकेत नहीं है। लेकिन भाई चेंज जो सुझाव दिए जा रहे हैं बच्चों के द्वारा HSSC chairman साहब को, तो उनके ऊपर विचार करके उनको एड ऑन किया जा सकता है भाई हाँ इसमें ये चेंज कर सक किया जा सकता है, जिससे भी जो युवा है उनको फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है। तो ये एक बड़ी इन्फॉर्मेशन थी जो सीटी के रिगार्डिंग। अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।